हेलो स्टूडेंट्स, आज हमारा कक्षा आठवीं का ग्रामर का टॉपिक है अपठितम गद्यांश। अपठितम का मतलब होता है जो पहले पढ़ा हुआ नहीं है, गद्यांश यानी पैराग्राफ। तो जो आपकी पाठ्य पुस्तक से नहीं लिया गया है ऐसा पैराग्राफ और उससे संबंधित कुछ प्रश्नों को हम हल करेंगे। स्टार्ट करते हैं कि एक पैराग्राफ है वो हम देखेंगे। अधोलिखित गद्यांशस्य पठित्वा प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। अधोलिखित यानी नीचे लिखे गए गद्यांश को पढ़कर के प्रश्नों के उत्तर लिखिए। ये हमारा एक पैराग्राफ है और इससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस हैं। तो हम पहले पैराग्राफ पढ़ेंगे। अस्माकं कृते स्वच्छं पर्यावरणम अत्य-, अत्यंतम आवश्यकम अस्ति। हमारे द्वारा या हमारे द्वारा किए गए स्वच्छ पर्यावरण का अत्यंत आवश्यकता है। ठीक है। वृक्षा पर्यावरणम निर्मलम कुर्वन्ति। वृक्ष पर्यावरण को निर्मल यानी स्वच्छ करते हैं। ये एक नपुंसकलिंग की विभक्ति है। वृक्ष, फल, ये सब नपुंसकलिंग है। तो ठीक है, तो लता की तरह जैसे चल, सॉरी, फल की तरह चलेंगे तो फलम फले फलानी, इस तरह से चलते हैं। ठीक है। निर्मलम कुर्वन्ति, कुर्वन्ति में क्री धातु है और कौन सा लकार है? लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन। लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन। ठीक है। वृक्षा अस्मभ्यम फलानि, वृक्ष हमें फल, पुष्प, औषधि, दवाइयां, काष्ठम, लकड़ी, छाया और छाया देते हैं, यच्छन्ति देते हैं। ये भी प्रथम पुरुष बहुवचन है। अतः अस्माभिः वृक्षाणां कर्तनं न कर्तव्यम। कर्तनम यानी काटना। अतः इसलिए हमें वृक्षों को नहीं काटना चाहिए, करना चाहिए, नहीं काटना चाहिए। अस्माभिः पादपा रोपणीया रक्षणीया च, हमें पौधों को रोपणीय, रोपना यानी लगाना चाहिए और उनकी रक्षा करनी चाहिए। ते अस्मभ्यम उपकारमेव कुर्वन्ति, वे हमारे ऊपर, वे सब हमारे ऊपर क्या करते हैं? उपकार करते हैं, हमें देते हैं।
अब ये हमारा एक पैराग्राफ है और इससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस है। फर्स्ट क्वेश्चन है, विकल्पेभ्य उचितम उत्तरम चित्वा लिखत। विकल्प के द्वारा उचित जो उत्तर है वो हमें लिखना है। पर्यावरणम इति पदस्य संधि विच्छेदम किमस्ति। पर्यावरण में शब्द में पद के संधि विच्छेद कीजिए। पर्यावरण होता है परि प्लस आवरण। इसमें हमारी कौन सी संधि है? हमारी यण संधि है। र में से निकला ई, यहाँ निकला आ, यानी असमान स्वर है। ई को य कर देते हैं, इधर बज गया पर, इधर बज गया आवरणम। य में जुड़ा आ हो गया और इसके ऊपर र चढ़ गया, पर्यावरणम, यण संधि है इसके अंदर, तो हमारा परि प्लस आवरण सही है। अस्माभि इते पदे का विभक्ति, अस्माभि में कौन सी विभक्ति है? तो अस्माभि में तृतीया विभक्ति है, अस्मत्, अहम के रूप अस्मत्। कुसुमानी इत्यर्थे किम पदम गद्यांश, कुसुमानी की जगह ऐसा कौन सा शब्द यूज हुआ है? तो कुसुमानी का मतलब पुष्प फूल होता है, तो इसकी जगह सिमिलर शब्द पुष्पाणी यूज हुआ है। निर्मलम इति पदे समानार्थक पदम गद्यांशात चित्वा लिखित, निर्मल पद के समानार्थक शब्द को गद्यांश से सिमिलर शब्द, तो निर्मल का मतलब स्वच्छ पवित्र होता है, तो यहाँ पे समानार्थक शब्द स्वच्छम यूज हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, पर्यावरणम निर्मलम के कुर्वन्ति, पर्यावरण को निर्मल कौन करते हैं? तो पर्यावरण को निर्मल वृक्ष करते हैं, वृक्षाः। पादपा अस्माकं किम कुर्वन्ति, पादप हमारे लिए क्या करते हैं? इसमें दे रखा है ना, पादप हमारे लिए क्या करते हैं? पादप हमें फल देते हैं, पुष्प देते हैं, औषधि देते हैं, लकड़ी देते हैं और छाया प्रदान करते हैं। ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट है, अस्माकं कृते किम आवश्यकमस्ति, हमारे लिए क्या आवश्यक है? हमारे लिए पर्यावरण को स्वच्छ रखना अत्यंत आवश्यक है। नेक्स्ट है, वृक्षा अस्मभ्यं किम किम यच्छति, क्या क्या देते हैं? वृक्षा अस्मभ्यं फलानि पुष्पाणि औषधे, सॉरी इसमें हम ये लिखेंगे पादपा अस्माकं किम कुर्वन्ति, पादप हमारे लिए क्या करते हैं? तो पादपा हमारे लिए हमें रोप, हमें सुरक्षित रखते हैं और हमें चीजें प्रदान करते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पैराग्राफ है, एकस्मिन् ग्रामे निषादः नाम एकः व्याधः वसति स्म। एक बार एक गांव में निषाद नाम का एक व्याध शिकारी रहता था। वस्ती स्मः, वस्ती में लट लगा लेकिन स्म लग गया तो ये क्या बन गया? Past tense. वस्ती वस धातु है और लट लकार है और प्रथम पुरुष है और एक वचन है, पट्टी पट्टा की तरह चलता है ये। स पशून हत्वा नगरे विक्रीणाति स्म। हत्वा में हन धातु है और कत्वा प्रत्यय है, कत्वा प्रत्यय है। हन यानी मारना। एक बार एक गांव में निषाद नाम का एक शिकारी रहता था। वह पशुओं को मार करके नष्ट करके नगर में उसे बेचने जाता था। विक्रीणानी यानी बेचना। एकदा सह आखेटाय वनम अगच्छत। एक बार वह आखेटाय, रामाय की तरह चलेगा, चतुर्थी विभक्ति है, आखेट यानी शिकार। एक बार वह शिकार के लिए वन को गया। अगच्छत, अपठत प्रथम पुरुष एक वचन, ठीक है, लंग लकार। एकम च मृगम अमारत। एक बार वह शिकार के लिए वन गया और वहां उसने एक मृग को मारा। तम मृगम नीत्वा यदा सह गृहम प्रति अगच्छत। जब उस, जब वह मृग को लेकर के, नित्वा यानी लेकर के, जब वह घर की तरफ लौट रहा था, प्रति तरफ लौट रहा था, तदा मार्गेन्ते एकः अन्य सिंह दृष्ट। तो मार्ग में उसने एक अन्य दूसरे सिंह को देखा। स तम सिंहमपि मारित्वा प्रभूतम धनम प्राप्तुम इच्छति स्म। वह सिंह को भी मार करके बहुत धन प्राप्त करने की इच्छा रखता था। प्रभुत यानी बहुत ज्यादा, अत्यधिक। अतः स सिंह प्रति शरम अपक्षिप्त, इसलिए वह सिंह के, सिंह के प्रति या सिंह की ओर बाण से उसको मारता है। सिंहो अपि व्याधम आक्रमत, सिंह ने भी व्याध पे शिकारी पर आक्रमण किया। व्याध मृत्युम प्राप्तवान, व्याध क्या शिकारी मृत्यु को प्राप्त हो गया। अतः लोभ न कर्तव्यम, इसलिए कहा गया है लोभ नहीं करना चाहिए, लालच नहीं करना चाहिए। अब कुछ क्वेश्चंस है उनको सॉल्व करते हैं। प्रभूतम इति पदस्य पर्यायम किदम। प्रभूतम यानी बहुत ज्यादा, तो अति अत्यधिकम भी बहुत ज्यादा होता है। सिंहो अपि इति पदस्य संधि विच्छेदम कुरु। तो सिंह ये पूर्व रूप होता है, ये विसर्ग संधि है, ठीक है, विसर्ग संधि है, सिंह प्लस अपि।
आखेटाय इति पदे का विभक्ति अस्ति, तो मैंने आपको बताया आखेट में चतुर्थी, क्योंकि रामाय की तरह चलता है, राम की तरह। अक्षिप्त इति क्रियापदस्य कृतम, इस क्रिया का कौन सा करता है? तो अक्षिप्तः, अक्षिप्तः, तो यहाँ पे ये लाइन है, ये क्रिया है और ये कर्ता है, तो वहां सर्वनाम है और ये कर्ता है, ठीक है। सह किसके लिए आया है? व्याध के लिए, तो व्याघ, ठीक है। प्राप्तुम इति पदस्य प्रकृतिम प्रत्यय। अच्छा, यहाँ पे अगर ये सह है तो सह देखो हमें समझ में नहीं आएगा, व्याध ही आएगा इसमें, ठीक है। प्राप्तुम इति पदस्य प्रकृतिम प्रत्यय च पृथक प्रथम कुरुत। प्राप्तुम में हमें मूल शब्द को प्रत्यय को अलग अलग करना है, तो प्राप्त में प्र उपसर्ग है, आप मूल शब्द है और तुमुन प्रत्यय है, ठीक है। नेक्स्ट है एक पदेन। एक पदेन में व्याध नाम किम, व्याध का नाम क्या था? विषादः, शिकारी का नाम। व्याध कम आक्रमण सिंह, किसने उसके ऊपर आक्रमण किया? सिंह ने। व्याधम वनम किमर्थम अगच्छत, व्याध वन में किसके लिए गया था? आखेटाय। तो यहाँ पे पूर्ण वाक्य में आएगा व्याधम वनम आखेटाय, शिकार करने के लिए। स कथम प्रभूतम धनम प्राप्तुम इच्छति, वह कैसे धन को प्राप्त करना चाह रहा था? तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि त सम सिंह पर मारता प्रभुतम, वह सिंह को मार करके बहुत ज्यादा धन प्राप्त करना चाहता था। सब आंसर हमारे पैराग्राफ के अंदर से ही मिलेंगे, ठीक है। ये हमारा ये वाला पैराग्राफ कंप्लीट हो गया। अब थर्ड नंबर का पैराग्राफ देखते हैं। संस्कृत भाषा विश्वस्य प्राचीनतमा भाषा अस्ति। संस्कृत भाषा विश्व की प्राचीनतम, सबसे पुरानी भाषाओं में से है। इयं देव भाषा देववाणी च अपि कथ्यते। इसे देव भाषा, देवताओं के द्वारा बोली जाने वाली भाषा और देववाणी भी बोला जाता है, कहा जाता है। इयम अनेक भाषाणाम जननी अस्ति। ये सभी भाषाओं की जननी है, माता है। इयम भारतस्य एका बहुमूल्या निधिरस्ति। यह भारत का लिए एक बहुमूल्य निधि धन है। अस्या साहित्यम शब्द भंडारम च विशालम अस्ति। इसके साहित्य और में शब्द भंडार विशाल है। भारतस्य समस्तम समस्तम प्राचीनम ज्ञानम अस्या भाषायाम एव अस्ति वेदा। भारत के समस्त प्राचीन ज्ञानों में इस भाषा का ही है। वेद, दर्शन, रामायण, महाभारत, गीता, इसमें सभी भाषाएं ही हैं।
अस्माभि अस्य भाषा संरक्षण प्रचारम प्रसारम च करते हुए, इसलिए हमें इस भाषा का संरक्षण, सुरक्षा और इसका प्रचार प्रसार करना चाहिए। क्वेश्चन है, अस्माभम इति पदे का विभक्ति अस्ति? अस्माभम में कौन सी विभक्ति है? तो अस्माभम में सप्तमी विभक्ति है। माता अस्य समानार्थकम पदम किमस्ति? माता का यहाँ पे सिमिलर शब्द कौन सा है? तो यहाँ पे जननी शब्द का यूज हुआ है, तो जननी भी भाषा मा, माता का ही पर्यायवाची है, समानार्थी है। इयं भाषा एका बहुमूल्या निधि अस्ति। अत्र इयम इति पदम कस्मै पद? संस्कृत भाषा के लिए बोला गया है कि बहुमूल्य है सभी के लिए। ज्ञानम इत अस्य पदस्य विशेषण, ज्ञान के लिए ज्ञान शब्द किस विशेषण के लिए, विशेषण के रूप में क्या यूज हुआ है? ज्ञानम, तो यहाँ पे लिखा हुआ है ज्ञानम, तो प्राचीन ज्ञान है, लेकिन कौन सा है? प्राचीन है, पुराना है। सॉरी ये प्राचीन नहीं होगा यहाँ पे, आ, हाँ प्राचीन ही होगा, प्राचीन होगा। पुराना ज्ञान, ज्ञान की विशेषता है कि वो पुराना है, तो ये इसका विशेषण हुआ। ठीक है, एक पदेन उत्तरम में विश्वस्य प्राचीनतमा भाषा कौन सी है? विश्व की प्राचीनतम भाषा है संस्कृत भाषा। ठीक है, संस्कृत भाषा विश्व की सबसे प्राचीन भाषा है। नेक्स्ट है संस्कृतस्य अपरम नाम, संस्कृत का दूसरा नाम क्या है? तो फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है देव भाषा और देववाणी, देव भाषा देववाणी च। ठीक है, अनेक भाषा नाम जननी का अस्ति? संस्कृत भाषा। अनेक भाषाओं की जननी है संस्कृत भाषा। ठीक है, फिर है अस्या साहित्य कीदृश स्थिति, इसका साहित्य क्या है? विशाल है, तो विशालम आ जाएगा। अस्या, अब ये तो एक पदेन में हो गया, पूर्ण वाक्य में है। अस्याम भाषा है के के ग्रंथा संति, तो इसमें है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है अस्या भाषा कौन कौन से लिखे हुए हैं, वेद हैं, रामायण है, महाभारत है, गीता है, ये सभी लिखे गए हैं इस भाषा में। ठीक है, नेक्स्ट है अस्माभि किम कर्तव्यम, हमें क्या करना चाहिए? अस्माभि अस्या भाषाया संरक्षणम, इस भाषा का हमें संरक्षण, इसे सुरक्षा और प्रचार प्रसार करना चाहिए। तो ये पूर्ण वाक्य में आंसर हो जाते हैं। ठीक है, इस तरह से हमार हमने इन प्रश्नों को सॉल्व किया। आपके सामने अगर इस तरह के प्रश्न आते हैं तो उन्हें आराम से पढ़िए, उन्हें पहले उसका हिंदी अनुवाद करिए, उनको समझिए, उसके बाद ये क्वेश्चन सॉल्व करें। तो आशा करती हूँ आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा, अपठितम गद्यांशम। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.